हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और ये है Corvus OS का 5.1 update, official 5.1 update Redmi K20 Pro के लिए, जो कि android 13 बेस्ड है। अब ये अपडेट कितना बेटर आपको देखने को मिलता है और इसके रिगार्डिंग इसकी performance, UI optimisation almost similar है एक और रोम जैसी जिसको मैंने रिव्यू कर रखा है, उसके बारे में इस वीडियो के अंदर बात होगी। बट उससे पहले सब्सक्राइब कर देना अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो। सबसे पहले बात करेंगे अबाउट फोन पेज से, तो यह है android 13 बेस्ड Corvus OS का लेटेस्ट अपडेट और ये नवंबर 5 के uh, जो है सिक्योरिटी पैच लेवल के साथ में मिलेगा। बूलेक्स कर्नल है और ये नवंबर 22 से Updated है। सिलनिक स्टेटस आपका यहाँ पर एनफोर्सिंग है और इसके अंदर एक नया चेंज आपको मिल जाएगा अगर आप सेटिंग के अंदर जाते हो, ऐप इन्फो के अंदर जाते हो, या फिर यहाँ पर अगर आप कोई फर्दर सेटिंग को ओपन करते हो तो जो आइकॉन है वो अगर आप देखोगे यहाँ पर बैक जाने के लिए वो थोड़ा सा डिफरेंट आपको फील हो सकता है और नॉर्मल वाला भी थोड़ा डिफरेंट आपको लगेगा। और फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो डिवाइस है वो सर्टिफाइड है, वाइड वन एल वन है, गूगल फोटोज के अंदर स्पूफिंग है, ये रोम के अंदर चार्जिंग स्पीड है 33 वॉट से भी यहाँ पर आपको जो है चार्जिंग स्पीड काफी अच्छी मिल जाती है, ऑलमोस्ट 4000 मिली एम्पियर के आसपास। एंड जो 33 वॉट से हीटिंग है ना वो आपको 38 डिग्री के आसपास टेम्परेचर मिलेगा डिवाइस का, तो दैट्स नॉर्मल, यहाँ पर कोई ज़्यादा मेजर हीटिंग इश्यूज आपको नहीं आएंगे। और अगर हम बात करते हैं रोम को नॉर्मल यूज करने के टाइम में, तो जो आपका एक्टिव ड्रेन जाएगा ऑलमोस्ट 12% पर आवर के आसपास है और जो आइडल ड्रेन है 0.08% पर आवर के आसपास और डीप स्लीप वर्किंग है। सो ये मिक्स्ड यूसेज है और इंप्रेसिव मैं बैटरी बैकअप बोलना चाहूँगा। और ये आपको यहाँ पर सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ मिलेगा जिसमें 84% तक आपका सीपीयू थ्रॉटल हो जाता है, बट जो नंबर ऑफ जीआईपीएस है वो थोड़े से डिफरेंट टाइप आपको शो कर रहा है ये, I don't know क्यों, बट कुछ रोम्स के अंदर इशू है इसके रिगार्डिंग। एंड ये आपको यहाँ पर गीक बेंच 5 के स्कोर्स हैं और यहाँ पर वाइल्ड लाइफ टेस्ट के अंदर स्कोर्स आपको ये वाले देखने को मिल जाएंगे। अब इसका जो स्टॉक कैमरा है वो आपको अपर्चर लीनीज ओएस बेस्ड कैमरा मिल जाएगा। सो अगर आप इसको ट्राई करना चाहते हो तो definitely you can go for it. और एल एम सी 8.4 के अंदर यहाँ पर miui वाली कॉन्फ़िग मैंने लोड कर रखी है जिसमें आपका अल्ट्रा वाइड वगैरह टू एक्स सब कुछ वर्किंग है। स्लो मोशन वीडियोस भी आपके वन बाई एट एक्स तक काफ़ी अच्छे से वर्किंग है और नॉर्मल वीडियोस फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक आप मैक्सिमम रिकॉर्ड कर सकते हो जिसमें ई आई एस वगैरह का भी सपोर्ट आपको मिल जाएगा। अब इस रोम में जो आपको stock camera, sorry stock camera नहीं, स्टॉक जो लॉन्चर मिलता है वो क्विक स्टेप का लॉन्चर है अगर आप देखोगे, बट ये कॉर्वस वालों ने थोड़ा सा रीडिजाइन कर रखा है। अगर आप देखोगे डबल टैप टू स्लीप है, सर्च बार है, एक्सेंटेड डॉक सर्च बार आपको मिलेगा, हॉट सीट बैकग्राउंड है, आइकन्स आप कस्टमाइज कर सकते हो और हैप्टिक्स का ऑप्शन है, मेमोरी इन्फो है। तो ये थोड़ा सा रीडिजाइंड वर्जन आपको मिल जाएगा क्विक स्टेप का।
और क्विक सेटिंग पैनल को पुल डाउन करने में यहाँ पर लैग आपको नहीं फील होगा, ये काफ़ी स्मूथ है, सो यहाँ पर प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। And app opening closing animation की जो स्पीड है वो आप चेकआउट कर सकते हो। बट यहाँ पर मैं थोड़ा सा बोलना चाहूँगा, समटाइम्स जब आप कोई और ऐप यहाँ पर ओपन करने की कोशिश करते हो, समटाइम्स मैं बात कर रहा हूँ, तो वो ऐप थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले जाता है, उतने एमबी का या फिर उतना बड़ा ऐप भी नहीं होता, बट यहाँ पर जो है उसको ओपन होने में समटाइम्स काफ़ी टाइम लग जाता है। तो ये चीज़ मेरे को नोटिस हुई। एंड यहीं पर ना एक चीज़ और आपको मैं बता देता हूँ, समटाइम्स आपको यहाँ पर थोड़ा सा जिटरीनेस भी फील हो सकता है, यहाँ पर जिटर्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं, हल्के फुल्के मिलेंगे। लाइक अगर आपने अभी देखा होगा तो माइनर्स आपको स्टटरिंग इसको ओपन करते टाइम मिला। और लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे तो गूगल कार्ड्स की जो ऑप्टिमाइजेशन है वो कुछ आपको आई थिंक अच्छी देखने को नहीं मिलती। अगर आप देखोगे तो गूगल कार्ड्स की जो ऑप्टिमाइजेशन है इसके अंदर अभी भी कमी है, तो इसको स्क्रॉल करने में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। एंड मोस्ट प्रोबेबली इसकी वजह से आपको यहाँ पर ट्विटर के अंदर स्क्रॉलिंग में भी प्रॉब्लम आएगी। इस रोम की मैं बात कर रहा था वो थी सुपीरियर ओएस और यहाँ पर बुलेक्स कर्नल था और यूआई की ऑप्टिमाइजेशन इसकी और सुपीरियर ओएस की ऑलमोस्ट सिमिलर है। अब गेमिंग की कैसी है वो भी आगे पता चलेगा, बट उससे पहले हम जो है थोड़े डिस्कस करेंगे इसके फीचर्स के बारे में। First of all Corvus setting के अंदर ये थीमिंग का सेक्शन आपको मिल जाएगा। उसके बाद स्टेटस बार के अंदर अगर आप देखोगे तो कलर्ड आइकॉन्स आपको मिलेंगे, फोर जी आइकॉन है और सेंटर में क्लॉक लगा सकते हो, बैकग्राउंड चिप है, टैप टू स्लीप है। क्विक सेटिंग में आपको वही सारे ऑप्शंस मिलेंगे जिसमें डिटेल्ड डेटा यूसेज आपको यहाँ पर शो करेगा, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। बट यहाँ पर कोई ट्रैफिक इंडिकेटर इन्होंने ऐड नहीं किया जो कि होना चाहिए था। और ये डायनेमिक आइलैंड या फिर वन you I style reticle animation आपको मिलेगा जो कि प्रीवियस अपडेट्स के अंदर भी था और इसके अंदर भी आपको मिल जाता है। और अगर हम डिवाइस सेटिंग के अंदर चलते हैं वो आपको मैं दिखा देता हूं, तो यहाँ पर जो ग्राफ है वो आपको मिलेगा एंड्रॉयड 11 से Updated. उसके बाद बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन है, साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको मी साउंड इनहेंसर मिल जाएगा। उसके बाद हैप्टिक्स का ऑप्शन मिलेगा जिसको आप कस्टमाइज कर सकते हो। डिस्प्ले की बात करेंगे तो यहाँ पे ओवरराइड फोर्स डार्क का ऑप्शन है। उसके बाद कलर्स के अंदर सारे ऑप्शंस हैं, टैप टू वेक है, एम्बियंट डिस्प्ले है, डीसी डिमिंग और एचबीएम दोनों प्रेजेंट है। और Wallpaper एंड स्टाइल के अंदर ग्रिड्स आपको मिल जाएंगे अप टू सिक्स क्रॉस सिक्स तक और सिस्टम आइकॉन्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। देन कुछ फॉन्ट्स है जो कि आप यहीं से ही कस्टमाइज कर सकते हो। ज़्यादा ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे आपके फॉन्ट्स को कस्टमाइज करने के लिए। सिक्योरिटी में फेस अनलॉक एंड फिंगरप्रिंट दोनों है। और स्क्रीन ऑफ एफओडी की स्पीड आपको मैं बाद में चेक करवाऊंगा। तो आप यहाँ पर I think screen off FOD आपका वर्क नहीं कर रहा। So as you can see यहाँ पर स्क्रीन ऑफ एफओडी आपका डेड है। बट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको एक फ्लिकरिंग टाइप फील होगी, यहाँ पर ज़्यादा अच्छा एनिमेशन आपको अनलॉकिंग के टाइम में नहीं फील होने वाला। और ये दो आइकॉन्स आ चुके हैं यहाँ पर, वैसे कुछ रोम्स के अंदर स्कैनर का है बट यहाँ पर कैमरा वाला ऐड किया है। एंड एनिमेशंस की स्पीड या फिर जो स्पीड है ना अनलॉकिंग की वो उतनी फास्ट मेरे को नहीं फील हुई और थोड़ा फ्लिकरिंग भी यहाँ पे आपको मिल सकता है। अगर आप जेस्चर्स के अंदर जाते हो तो advance restart swipe to screenshot है, सिस्टम नेविगेशन में पिल की लेंथ, हैप्टिक फीडबैक और आई मी बटन स्पेस आपको मिलेगा। नॉर्मली मैं आपको इसका कंपैरिजन करके बताता हूँ सुपीरियर ओएस के साथ में। तो सुपीरियर ओएस जब आई थी इसके सोविज स्टार कर्नल के साथ में, तो उसकी यूआई ऑप्टिमाइजेशन भी काफ़ी बेटर थी एंड गेमिंग परफॉर्मेंस भी मेरे को लिटरली काफ़ी अच्छी लगी थी। बट इसके अंदर बुल एक्स कर्नल जो आया है उसकी वजह से वो उतनी अच्छी नहीं आपको मिलती एंड परफॉर्मेंस के अंदर भी ड्रॉप आपको मिलते हैं एंड यहाँ पर भी वो सेम चीज़ आपको दिखाई देगी। मेरे को ये काफ़ी सिमिलर सी लगी है सुपीरियर ओएस जैसी ही। यूआई की ऑप्टिमाइजेशन हुआ या फिर जो इसकी परफॉर्मेंस है वो ऑलमोस्ट सिमिलर मेरे को लगी है उस सुपीरियर ओएस के जैसी। तो इन सब चीज़ों को आप कंसीडर कर लेना। एफपीएस ड्रॉप आपको मिल जाएंगे अगर आप क्लोज रेंज के अंदर खेलोगे तो काफ़ी एफपीएस ड्रॉप हो जाता है, लाइक 40 के आसपास भी आ जाता है एफपीएस। एंड हीटिंग इश्यूज मेरे को देखने को नहीं मिले, बट स्टिल जो एफपीएस है वो आपके ड्रॉप करेंगे और ये सबसे बड़ा कंसर्न है। 38 डिग्री के आसपास टेम्परेचर था जब मैंने इसको बीजीएमआई प्ले वगैरह कर रहा था। सो ये ओवरऑल चीज़ें हैं आपको इस रोम के रिगार्डिंग यहाँ पर मिलेंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।